हे अब्रिवन गाईज कैसे हैं आप सभी लोग स्वागत आपका एडू खबरी पर सो एससी सीजियल केंडिट्स के लिए बहुत बढ़िया खबर है कि एससी ने कुछ मेजर पोस्टों के लिए वेकेंसी बढ़ा के निका लिए जैसे कि मैं बात करता हूं असिस्टेंट ओडि अधिट ऑफिसर की बात करता हूं यहां पर तो पिछले साल जो 2021 का हुआ था उसमें एकसो नबधे वेकेंसी इस बार एकसो दो वेकेंसी निकाले आनि की थोड़ी कम कर दी है अगर में बात करता हूं दोस्तों डिविजनल अकांटेंट की तो पिछले जो 2012 में इसकी इन्होंने 303 vacancies निकाली है निकी 100 vacancies बढ़ाके निकाली है तो कहीं नोंने जो कमी करिये वो assistant accounts officer के अंदर 88 vacancies की कमी करती है बागी तीनों में नोंने बढ़ा ही है तो अगर मैं total difference की बात करता हूं गए तो total difference जो 514 vacancies का रहा है तो 9388 vacancies आपकी यहां पर extra है डोड़ जाएंगे तो थोड़ा इसमें निराश होने वाले जरूत है कि इसका grade पर कम होता है कम लगी तो government जो मिल जाए पहले मिल जाए कैसे मिल जाए उसके बाद हम देख लेंगे vacancies थोड़ा बढ़के मिलेगी तो जो serious candidates होंगे उनका कहीं न कहीं जो पहले कुछ number से रह रहे थे जैसे like एक दो number यह कुछ भी number से रह रहे थे उस बार उनके chances काफी जादा बढ़ जाएंगे मैं total vacancy की बात करता हूं कि total vacancy expected vacancies बात कितनी आएंगी तो हर साल पिछली मतलब पिछले जितनी भी हुई है तो हर साल जो आकड़ा रहा है SSC CGL का vacancies का वह 75,500 से 10,000 के बीच में रहा है 10,000 के बीच में रहा है हो गई है ठीक है मैं आपको expected बता रहो कि इसके आसपास vacancies आएंगी प्लस मैं postal assistant और sourcing assistant की vacancies हमारी इतनी हो गई तो मैं इसको भी 10,000 मान के चल लो तो 10,000 ले लो आप इसको तो 19,000 के लगबर 19,000 के आसपास आपकी इस बार की vacancies आएंगी जो पच्चे फर्म भर देते हैं बट उनकी त्यारी पूरी नहीं होती वो vacancies के नाम पर बस फर्म भर देते हैं so guys जो serious candidates है वो जम के मैनत करने लग जो भी 10-11 घंटे से कम मत पढ़ना आपके पास last chance है because election के बाद फिर पता नहीं कब आएगा यह chance आपके पास तो best of luck guys